Hello guys, welcome back to my YouTube channel. साथियों, हम आपको आज एक्सप्लोर कराएंगे vidhara plant के बारे में, जो कि आप सामने देख रहे हैं। यही vidhara plant है जिसको elephant creeper भी कहा जाता है। उसी को एक्सप्लोर करने के लिए यहाँ हम Herbal Garden में आए हैं, जो कि Lodi Garden नई दिल्ली में बनाया गया है। उसी को एक्सप्लोर करने के लिए जैसा कि आप सामने देख रहे हैं, हम vidhara के प्लांट को आपको एक्सप्लोर कराएंगे और उसके बारे में जो उसकी उपयोगिता है उसके बारे में बताएंगे। Vidhara एक सदाबहार लता है जिसका वानस्पतिक नाम Argyreia nervosa है। इसे हाथी लता भी कहा जाता है। यह भारतीय उपमहाद्वीप की देशज पौधा है और इसे घाव बेल भी कहते हैं। Vidhara के बारे में कुछ खास बातें बताएंगे आपको। Vidhara के पत्ते पान के पत्तों के समान होते हैं और इसके फूल बैंगनी रंग के होते हैं। Vidhara के पत्तों, जड़ों और बीजों का इस्तेमाल कई औषधीय लाभों के लिए किया जाता है। Vidhara के पत्तों का रस बेडसोर भरने में बहुत लाभदायक है। Vidhara के पत्तों को पीसकर गैंग्रीन वाले स्थान पर लगाने से आराम मिलता है। Vidhara के पत्तों से स्किन में होने वाले बैक्टीरिया को भी दूर किया जा सकता है। Vidhara के सेवन से कफ और वात शांत होता है। Vidhara के सेवन से हड्डियां मजबूत होती हैं। Vidhara के सेवन से पुरुषों में शुक्राणुओं को की संख्या बढ़ती है और वीर्य गाढ़ा होता है। Vidhara को संस्कृत में वृद्ध दारू कहते हैं। Vidhara को अंग्रेजी में elephant creeper कहते हैं। आयुर्वेद के अनुसार vidhara का पौधा कई रोगों में फायदेमंद होता है। आयुर्वेद में vidhara के पौधों पौधे को विशेष महत्व दिया गया है। इसके सेवन में कई बीमारियां ठीक हो सकती हैं, जैसे कि गैंग्रीन, बेड सोर, तनाव और मनोरोग। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, दर्द और सूजन में मददगार होता है, डायबिटीज में भी इसका राहत दिलाता है। Vidhara को हिंदी में समंदर या पाटा, समुद्र सोस, घाव पट्टा या vidhara कहते हैं। संस्कृत में वृद्ध दारू, ओवेसी, छात्रासी, रक्षगंधा, अगजासी, दीर्घवल्लरी कहते हैं। उर्दू में समंदर सोत, उड़िया में मोंडा, कन्नड़ में चंद्रपाड़ा, गुजराती में कडालपलाई, अम्बा मार, तेलुगु में चरदपाड़ा, बंगाली में बीजतरक, नेपाली में समुद्र फल, मराठी में समुद्र शोक। Vidhara के फायदे हम आपको बताना चाहेंगे। Vidhara स्वाद में कड़वा, तीखी, कसैला तथा गर्म प्रकृति का वनस्पति है। यह जल्द पचता है और भोजन को भी जल्द पचाता है। नंबर एक, सिर दर्द में फायदेमंद vidhara का लेप। सिर दर्द में vidhara के जड़ को चावल के पानी के साथ पीसकर माथे या ललाट पर लगाने से सिर दर्द ठीक हो जाता है। नंबर दो, पेट का फोड़ा ठीक करता है। कई बार पेट में फोड़ा हो जाता है जिसमें बहुत सारे छेद होते हैं। ऐसे फोड़े को विदर्दी यानी बहुछिद्रित फोड़ा या कार्बकल कहते हैं। ऐसे फोड़े पर vidhara की जड़ को पीसकर लगाने से फोड़ा ठीक हो जाता है। नंबर तीन, पेट दर्द में आराम दिलाता है vidhara। पेट में दर्द मुख्यतः अपच, कब्ज और गैस के कारण होता है। vidhara भोजन को भी पचाता है और कब्ज को भी दूर करता है। vidhara पात यानी गैस को भी नष्ट करता है। पेट दर्द ठीक करने के लिए vidhara के पत्तों के पाँच से दस मिलीग्राम रस में शहद मिलाकर सेवन करेंगे तो निश्चय ही लाभ मिलता है। नंबर चार, बवासीर में vidhara के प्रयोग से लाभ होता है। vidhara भल्ला तक तथा सोड़ तीने, तीनों द्रव्यों को बराबर मात्रा में लेकर चूर्ण बना लेना है। इस, इसे दो से चार ग्राम चूर्ण का सेवन गुड़ के साथ करने से बवासीर में लाभ होता है। उसके बाद मधुमेह में लाभकारी vidhara का सेवन। जैसा कि आप जानते हैं कि मधुमेह यानी डायबिटीज़ आज एक महामारी की तरह फैल चुकी है। vidhara डायबिटीज़ में तो लाभ पहुंचाता ही है, साथ ही यह धातुओं को पुष्ट करके इसे होने से रोकता है। vidhara का सेवन करने से मधुमेह होने की संभावना घट जाएगी। इसके लिए एक से दो ग्राम vidhara चूर्ण से शहद में मिलाकर सेवन करना चाहिए, इससे मधुमेह में लाभ होता है। मूत्र रोग में vidhara का उपयोग फायदेमंद है। मूत्रकंद रोग पेशाब में जलन और दर्द होता है, पेशाब की मात्रा भी कम हो जाती है। vidhara पेशाब को बढ़ाता है और जलन और दर्द को आसाम आराम देता है। दो भाग vidhara की जड़ के चूर्ण में एक भाग गाय का दूध मिलाकर सेवन करने से मूत्र रोग में आराम होता है। गर्भ धारण करने से मदद करता है vidhara का सेवन। यदि गर्भ धारण करने में सफलता नहीं मिल रही तो vidhara का सेवन करना चाहिए। vidhara तथा प्लक्ष की जड़ के काढ़े को एक वर्ष तक प्रतिदिन सुबह सेवन करने से स्त्री के गर्भवती होने की संभावना बढ़ जाती है, लेकिन काढ़े को मासिक धर्म में नहीं पिया जाना चाहिए। उपदंश या सिफिलिस रोग में vidhara से फायदा। vidhara के जूस का प्रयोग करने से उपदंश यानी सिफिलिस रोग ठीक हो जाता है। सफ़ेद प्रदर या ल्यूकोरिया में vidhara के उपयोग से इस्तेमाल से लाभ। सफ़ेद प्रदर यानी ल्यूकोरिया स्त्रियों में संक्रमण के कारण योनि से सफ़ेद पानी जाने की एक बीमारी है। समय पर चिकित्सा न किए जाने पर स्त्रियों में काफ़ी कमजोरी आ जाती है। vidhara चूर्ण को ठंडे या सामान्य जल के साथ सेवन करने से सफ़ेद प्रदर या ल्यूकोरिया में लाभ होता है। अंडकोश की सूजन को भी मिटाता है vidhara। vidhara के पत्ते में एरंड तेल को लगाकर थोड़ा सा गर्म करके अंडकोश पर बांध लेने से अंडकोश की सूजन ठीक हो जाती है। लकवा में vidhara के सेवन से लाभ। पक्षाघात या लकवा का एक प्रकार है। अर्धांगन पक्षाघात में शरीर का बायां या दायां भाग लकवे का शिकार हो जाता है। vidhara की जड़ एवं कई अन्य घटक द्रव्यों के द्वारा बनाए आजमोदादि चूर्ण का सेवन करने से अर्धांग पक्षाघात में लाभ होता है। जोड़ों के दर्द में vidhara के इस्तेमाल से फ़ायदा। vidhara मूल में बराबर भाग शतावर मूल मिलाकर काढ़ा बना लें। इस काढ़े को 15 से 30 मिलीग्राम मात्रा में पीने से गठिया गठिया बाई में लाभ होता है। vidhara के पत्तों की सब्जी बनाकर खाने से वात के कारण होने वाले जोड़ों का दर्द भी ठीक हो जाता है। हाथी पांव फाइलेरिया में vidhara का उपयोग लाभदायक है। गोमूत्र या सोवीर कांजी के अनुपान से vidhara चूर्ण का सेवन करें। इससे एक वर्ष पुराने एवं कठिनाई से ठीक होने वाले हाथी पांव रोग भी लाभ देता है। उसमें दो से चार ग्राम vidhara की जड़ के चूर्ण को कांजी के साथ सेवन करने से हाथी पांव रोग में लाभ मिलता है। चर्म रोग में vidhara के फायदा। दो भाग मिश्री, एक भाग vidhara मूल, आधा भाग हल्दी और चौथाई भाग काली मिर्च को बारीक चूर्ण बना लें। इसे पाँच से छः ग्राम की मात्रा में प्रतिदिन जल के साथ सेवन करें। इसके बाद हाथों पर लगाएं। इससे खून की खराबी के कारण होने वाली खाज में काफ़ी आराम होने लगता है। vidhara के सेवन से बढ़ती है शारीरिक मानसिक ताकत। सात दिनों तक मधु तथा घी मिलाकर vidhara की जड़ के चूर्ण का सेवन करें। इसके बाद दुग्धयुक्त भोजन करने से शरीर को पुष्टि होती है। vidhara चूर्ण में बराबर भाग में शतावरी चूर्ण मिलाकर सेवन करने से स्मरण शक्ति तेज होती है। vidhara की जड़ में पकाए घी को दूध के साथ सेवन करने से शारीरिक और मानसिक ताकत बढ़ती है। जैसा कि आप सामने देख रहे हैं, यही vidhara का पौधा है जो एक आयुर्वेदिक पौधा माना गया है और जिसके लाभ भी मैंने आपको गिनाए हैं और लगभग 20-25 रोगों में यह काम आता है। जैसे कि मैंने आपको बताया, उसी का स्वरूप हम आपको एक्सप्लोर करा रहे हैं। आपको यहाँ पर आना चाहिए Herbal गार्डन में, जो कि Lodi garden नई दिल्ली में बना हुआ है और वहाँ पर औषधीय पौधों की खेती की गई है। उसके बारे में विस्तार से आपको वहाँ पर जानना चाहिए। जो वहाँ पर माली और गार्डनर रहते हैं वो इसके बारे में आपको विस्तार से बताएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, उसी के स्वरूप को हम आपको एक्सप्लोर करा रहे हैं और अन्य भी औषधियों के बारे में हम आपको अन्य वीडियो में बताएंगे, इसी आशा और विश्वास के साथ, ताकि यहाँ आप आकर औषधीय पौधों को एक्सप्लोर करेंगे और उनके बारे में उनकी जो यूज करने की विधियाँ हैं उससे भी आप विधिपूर्वक प्रयोग करके अपने रोग को से मुक्ति प्राप्त करेंगे। इसी आशा और विश्वास के साथ आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।